हेलो स्टूडेंट, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रकाश के परावर्तन के बारे में, reflection of light के बारे में। तो पहले हम डिफिनेशन, परिभाषा देखते हैं इसकी। तो परिभाषा ये कही जाती है कि जब प्रकाश किसी चिकने अथवा पालिशदार तल से टकरा कर उसी मार्ग में वापस लौट जाए तो इस घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। अर्थात जब प्रकाश किसी पालिशदार व चिकने तल पर गिरता है तो उसका मैक्सिमम भाग जो होता है वह उसके दूसरे डायरेक्शन में वापस चला जाता है। तो प्रकाश के इसी तरह परावर्तित होने की घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। अब आप फिगर में देखिएगा तो आपको दिखेगा कि एक आपतित किरण है और एक परावर्तित किरण है। आपतित किरण आने वाली किरण को कहते हैं और परावर्तित किरण जाने वाली किरण को कहते हैं। और उसके बीच में एक अभिलंब डाला जाता है जो कि आपतित किरण और परावर्तित किरण के बीच में कोण बनाता है। और यह कोण दो ठो होते हैं, जिनमें पहला आपतन कोण होता है और दूसरा परावर्तन कोण होता है, और ये दोनों कोण एक दूसरे के बराबर होते हैं। अब हम परावर्तन के नियम की बात करते हैं, यानी प्रकाश के परावर्तन के नियम की बात करते हैं, जिसे लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन कहा जाता है। इसमें भी परावर्तन के दो नियम दिए जाते हैं, जिसमें पहला नियम ये होता है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों एक ही तल में होने चाहिए, यानी तीनों एक ही बिंदु पर होने चाहिए। आप फिगर में भी देख रहे हैं कि आपतित किरण और परावर्तित किरण और जो आपका अभिलंब है वो तीनों एक ही बिंदु बिंदु बी पर स्थित है। और जो दूसरा नियम है वह ये होता है कि परावर्तन कोण और आपतन कोण सदैव बराबर होते हैं। आप फिगर में भी देख रहे हैं कि आपका जो आपतन कोण है और आपका परावर्तन कोण है, ये दोनों कोण एक दूसरे के बराबर हैं। क्योंकि ये जो परावर्तित परावर्तन होता है, आपतित किरण और परावर्तित किरण के बीच में जो कोण बनता है वह कोण नब्बे अंश का होता है, और जो आपका अभिलंब होता है वह उसे 45 डिग्री और 45 डिग्री में विभक्त करता है। और दोनों आपतन कोण और परावर्तन कोण होते हैं, ये दोनों एक दूसरे के बराबर होते हैं। और आपका आपतन कोण जो होता है उसे आई से प्रदर्शित करते हैं और आपका परावर्तन कोण जो होता है उसे आर से प्रदर्शित करते हैं। ठीक, तो अब परावर्तन से बहुत सारी परिभाषाएं जुड़ी हुई हैं, इससे बहुत सारे पॉइंट्स आपके बनते हैं। तो जितना आपको डिटेल जानना है वो सारे पॉइंट्स आपको आगे नेक्स्ट वीडियो में मिलते रहेंगे। और जो आपका प्रकाश का अपवर्तन है उसमें भी बहुत ज़्यादा पॉइंट्स हैं जो कि अलग-अलग करके बताने पड़ेंगे, इसलिए उसे अब हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आज का वीडियो जो था प्रकाश का परावर्तन वो इतना ही था। अब मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा। Thank you.